दोस्तों हमारी दुन्या तेजी से बदल रही है आने वले समय में हम पूरी तरह रोबोट्स पर निर्भर हो जाएंगे यानि हमारी पूरे काम रोबोट्स ही करेंगे घर का खाना बनाने से लेकर कार की ड्राइविंग तक लेकिन दुन्या में कुछ ऐसी भी लोग है जिनकी जगा रोबोट्स कभी नहीं ले सकते ये लोग रोबोट्स से भी जादा तीजी से काम करते हैं तो चली जानते हैं इन लोगों के बारे में पहले नमर पर है ग्राश ट्रीमर ये लोग इतनी तीजी से घास काटते हैं कि इनकी बराबरी कोई नॉर्मल इंसन कभी नहीं कर सक एसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो आप इस वीडियो को देखकर खुद समझ जाएंगे दूसरे नमर पर है सियरिंग सीप बेंड के सरीर से उन उतारना बहुत ही कठीन काम है इस काम को करने के लिए एक अच्छे एक्सपर्ट रिक्ति की ज़रूत पड़ती है लेकिन कोई एक्सपर्ट इंसान को भेड़ के उन उतारने में आधा गंटा समय लग जाता है लेकिन औस्टेलिया का रहने वाला डैन ब्लेक नाम का ये वैक्ति सिर्फ 40 सेकंड में भेड़ के उन उतार देता है ऐसा करके इन्होंने अपना नाम गिनिस बूक आफ वर्ड रिकॉर्ट में भी दर्ज करवा लिया इतने तेजी से तो एक मसीन रोबोट भी काम नहीं कर सकता दोस्तो आपके कार के टायर का भी पंचर होते हैं तो उस पंचर वाले टायर को निकालने में 15 से 20 मिनट का टाइम लग जाता है लेकिन आज मैं आपको ऐसे लोगों से मिलवाने जा रहा हूँ जो स्रिप 69.6 सेकिंड में ही गाड़ी के चारो टायर को बदल कर नए टायर लगा देते हैं अगर आपने पहले कभी नारियल को तोड़ा होगा तो आपको पता ही होगा कि नारियल को तोड़ना कितना मुस्किल होता है इसे तोड़ने के लिए किसी टूल की जरूत पड़ती है लेकिन ये कूंफू मास्टर स्रिप अपने एक उगली से नारियल में छेत कर देता है जिसके कारण ये अपना नाम मलेशिया वोक अप वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्च करवा चुका है ऐसे ही साल 2011 में अपने एक उगली से 12 सेकंड में चार नारियल को तोड़कर एक नेव वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया था टेकनोलोजी के आने के बाद कई छोटे से छोटे और बड़े से बड़े मसीनों को रोबर्स के दौरा बनाया जाता है लिकिन ये महिला SMPH Transformer को अपने हाथ से ही बना रही है वो भी किसी रोबोट से कई गुना जादा इस पीड से इस महिला की जगा एक रोबोट तो कभी नहीं ले सकता तो दोस्तों ये से दुन्या के 5 ऐसे लोग जिनकी जगा एक रोबोट कभी नहीं ले सकता मुझे उमिद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो आपको पसंद नहीं होते इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए वीडियो के निचे दिये लाल बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद